खबर उन्नाव से, जहां गंगाघाट पुलिस का एक बड़ा कारनामा सामने आया है। गंगाघाट पुलिस ने गुडवर्क के चक्कर में भीड़ द्वारा पकड़े गए चोरी के आरोपी को गांजा तस्करी में पकड़कर जेल भेज दिया। चोर को भीड़ द्वारा पुलिस को सौंपने का वीडियो वायरल होने से हड़कंप मच गया है। फर्जी गुडवर्क कर पीठ थपथपाने में जुटी उन्नाव पुलिस की मुसीबत बढ़ गई है। ASP ने CO सिटी को जांच के आदेश दे दिए हैं। गंगाघाट कोतवाली क्षेत्र के मोहल्ला इंदिरानगर के रहने वाले दीपक को भातुफार्म में 10 जून की रात मोहल्ले वालों ने चोरी के आरोप में पिटाई कर पुलिस को सौंप दिया था, जिस पर गंगाघाट पुलिस ने गुडवर्क का खेल करते हुए चोरी के आरोप में पकड़े गए आरोपी दीपक को 11 जून को अवस्थी फार्म हाउस के पास से एक किलो गांजा के साथ गिरफ्तारी दिखाकर जेल भेज दिया, जिस पर गंगाघाट पुलिस पर गंभीर आरोप लग रहे थे। वहीं रविवार की शाम आरोपी दीपक को भीड़ के द्वारा पकड़कर पुलिस को दिए जाने का वीडियो वायरल हो गया, जिसके बाद गंगाघाट पुलिस की जमकर किरकिरी हो रही है। ASP शशि शेखर सिंह ने बताया कि मामले की जांच CO सिटी को दी गई है। जांच रिपोर्ट के आधार पर कार्रवाई की जाएगी।
रोल।
सर, एक मामला सामने आया है गंगा घाट थाना क्षेत्र का, जहां पर एक चोर को ग्रामीणों ने पकड़ा और पुलिस ने उसे गांजे में भेज दिया है। क्या है मामला सर ये?
इस मामले को सीओ सिटी के संज्ञान में देकर के उनको जांच के लिए मैंने बताया है और उनकी रिपोर्ट कल तक आ जाएगी। इसके बाद इस बारे में कुछ कहा जाएगा।
सर, एक चीज़ ये देखा जाता है कि अमूमन ये प्रकरण जानकारी में आ गया है, कुछ ऐसा भी होता होगा कि जिसमें फर्जी तरीके से किया जा रहा होगा, तो किस प्रकार से जांच कराएंगे सर?
नहीं, ऐसा नहीं है। जिस आदमी को पुलिस ने पकड़ा है वो पहले से भी वो गांजा बेचता रहा है और गांजे का सेवन भी करता है खुद भी। तो उसमें और क्या फैक्टर्स हैं इसके बारे में गहराई से जांच करने के लिए सीओ सिटी को मैंने जांच दिया है।